दोस्तो आप सभी ने तो नारियल तिल का यूज जरूर किया होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसको तैयार कैसे किया जाता है आई ये इस वीडियो में जानते हैं सबसे पहले तो पेरो से कच्छे नारियल तोड़े जाते हैं कच्चा कहने का हमारा मतलब ओ नारियल जिने हम coconut water के लिए खड़िते हैं फिर इस कच्छे नारियल को फैक्टरी में ट्रांसपोर्ट किया जाता है फैक्टरियों में पहुँचने के बाद नारियलों की प्रोसेसिंग की काम सुरू हो जाती है लेकिन उससे पहले नारियलों को कुछ दिनों तक सुखाया जाता है फिर उस नारियल को छील कर उसका पानी निकाल लिया जाता है उसके बाद नारियल के उपर जो पतली सी परत होती है उसको हटा दिया जाता है और नारियल के तेल को बनाने के लिए सिर्फ उस सफेद हिस्से का ही यूज किया जाता है इस सफेद नारियल को 2-3 स्टेप तक धोया जाता है ताकि इसमें किसी भी तरह के कोई गंदगी न रह जाए उसके बाद नारियल को मसीन में डाल कर अच्छी तरह से पीसा जाता है अब इस सफेज पेस्ट को दूसरी मसीन में डाला जाता है जहां इन्हें बहुत ही पावर के साथ कॉंप्रेस किया जाता है जिस से नारियल का दूल बाहर आ जाता है अब इस मसीन के मदद से ही पस्चराइज और फिल्टर करके इन में से सुध नारियल ते निकाल लिया जाता है उसके बाद फाइनल टेस्टिंग करके मार्केट में बिकना चालू हो जाता है यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें